Hey guys, welcome back to mystery of crypto. अभी मार्केट तो इतनी अच्छी नहीं है, बट I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। मार्केट कंडीशंस की बात करें तो अभी बहुत ही ज़्यादा ख़राब चल रही है। Bitcoin का प्राइस लास्ट के 24 आवर्स के अंदर हमें 4000 से 5000 डॉलर का क्रैश देखने को मिला, जहां पे Bitcoin का प्राइस कल 40,000 डॉलर तक चल रहा था, अभी 36,000 डॉलर के भी नीचे चला गया था। इथीरियम 2700 डॉलर, सोलाना 80 डॉलर पे आ चुका है वापस, और सभी मेजर अल्टकॉइंस के अंदर हमें काफ़ी बड़ा क्रैश देखने को मिला। तो इस क्रैश के रीज़न के बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, और क्या हमें फ्यूचर के अंदर देखने को मिल सकता है, क्या यहाँ से मार्केट और ज़्यादा क्रैश होगी या यहाँ से हमें रिकवरी देखने को मिल सकती है। मेक श्योर इस वीडियो का एंड तक पूरा देखिएगा, आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देख सकते हैं पूरी मार्केट ही क्रैश हुई है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ Bitcoin, इथीरियम या दूसरा कॉइन क्रैश हुआ है, और सिर्फ Crypto market ही नहीं, यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी ग्लोबल मार्केट के अंदर हमें हैवी क्रैश देखने को मिला है। चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, चाहे वो कमोडिटीज़ हो, हमें हर मार्केट के अंदर हैवी लेवल पे क्रैश देखने को मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी ग्लोबल मार्केट, चाहे वो यूएस की मार्केट हो, चाहे वो यूरोपियन मार्केट हो, एशियन मार्केट हो, आप देख सकते हैं चाइना एंड यूएस के अंदर सबसे बड़ा क्रैश हमें देखने को मिला। ऑलमोस्ट 5% यूएस मार्केट जो है क्रैश हो गई है, यूरोपियन मार्केट भी क्रैश हुई। यहाँ पे अगर हम बात करें, यहाँ पे देख सकते हैं आप चाइनीज मार्केट में भी हमें 3-4% का यहाँ पे क्रैश देखने को मिला। और अभी के टाइम में सबसे वर्स्ट सिचुएशन चल रही है, जो कि लास्ट के एक बहुत लंबे टाइम से ऐसी सिचुएशन नहीं आई है कि फाइनेंशियल एनवायरनमेंट जो है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हुआ हुआ है। अब किस वजह से हमें क्रैश देखने को मिल रहा है, इसके मल्टीपल रीज़न हो सकते हैं। फर्स्ट सबसे बड़ा रीज़न तो रिसेंटली 0.5 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट हाइक हुए हैं, वो भी एक बड़ा रीज़न है, क्योंकि ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि एक बार हाइक हुआ है, इस साल के अंदर अंदर भी 3-4 बार और हाइक देखने को मिलेंगे और ऑलमोस्ट 2% के आसपास हाइक होने वाला है। तो जिसकी वजह से अब इंटरेस्ट रेट हाइक होते हैं तो लोगों के पास परचेजिंग पावर कम होगी, और लोगों के पास परचेजिंग पावर कम होती है, लोगों के पास पैसा कम होता है, तो वो अपने बैंक अकाउंट में स्टोर करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं rather than buying stocks, crypto या spending money on other things. तो अभी क्या होता है, अभी लोग क्या स्पेंडिंग कम करते हैं, स्पेंडिंग कम करने की वजह से बिजनेसेस के ऊपर इफेक्ट होता है, गवर्नमेंट के ऊपर इफेक्ट होता है, तो पूरी इकोनॉमी जो है यूएस की अभी के टाइम में क्राइसिस के अंदर चल रही है और धीरे धीरे हमें क्राइसिस बढ़ते हुए भी दिख सकते हैं। वैसी सेम सिचुएशन हमें यूरोप के अंदर भी देखने को मिल रही है। रशिया यूक्रेन की वॉर काफ़ी लंबे टाइम से एक्सटेंड हो गई है, ऑलमोस्ट 2 महीने से भी ज़्यादा हो चुके हैं, और ऐसा भी कुछ कहना है कि 10 मई के आसपास रशिया कुछ मेजर एक्शन भी लेने वाला है, जिसकी वजह से अब यूएस के अंदर, सॉरी यूरोपियन कंट्रीज के अंदर क्या चल रहा है कि रशिया का कहना है कि वो गैस की सप्लाई सिर्फ रूबल के अंदर करेगा, जिसकी वजह से वहाँ पे भी और ज़्यादा पैनिक वाली सिचुएशन बनी हुई है चीज़ों को लेके। चाइना के अंदर ऑलरेडी क्राइसिस चल रहा है, रिसेशन चल रहा है, रियल स्टेट के क्राइसिस वहाँ पे ऑलरेडी हमें देखने को मिल रहे हैं। तो ओवरऑल ऐसा सिनेरियो बना हुआ है जिसकी वजह से हमें सभी मार्केट के अंदर मेजर क्रैश देखने को मिले हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें इन्फ्लेशन की, तो यूएस के अंदर इन्फ्लेशन लास्ट के ऑलमोस्ट 30-40 सालों के अंदर पीक के ऊपर चल रहा है। यहाँ पे अगर हम एट की बात करें तो ऑलमोस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं 5.5 परसेंट के आसपास इन्फ्लेशन गया था और अभी के इन्फ्लेशन की बात करें तो 8 परसेंट से भी ऊपर चला गया है। अगर हम 8 परसेंट की बात करें तो लास्ट टाइम जब इससे ऊपर इन्फ्लेशन गया था वो था 1982 का टाइम, यानी कि अभी से ऑलमोस्ट 40 साल पहले इन्फ्लेशन इतने हाई लेवल के ऊपर था। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इन्फ्लेशन इंक्रीज हुआ और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे इंटरेस्ट रेट के अंदर हाइक किया जा रहा है। अब या तो इन्फ्लेशन कंट्रोल होगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए इंटरेस्ट रेट हाइक करना पड़ेगा और इंटरेस्ट रेट अगर तुम हाइक करोगे तो यहाँ पे मार्केट के अंदर रिसेशन के चांसेस पूरे पूरे रहते हैं। तो ये पूरा साइकिल मार्केट का हमेशा से हमें देखने को मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2018 के अंदर जब डॉट कॉम वाला क्रैश आया था, उससे पहले 1990 के अंदर जब क्रैश आया था तो यहाँ पे उसके बाद हमें अच्छी रिकवरी देखने को मिली थी जब इन्फ्लेशन नीचे गया था। और इसी को मैं अगर आपको कंपेयर करके दिखाऊं, यहाँ पे ऊपर हमने जो ऊपर वाला चार्ट है वो यूएस डॉलर का है डीएक्सवाई का, एंड जो नीचे वाला चार्ट है वो bitcoin का है। और यहाँ पे अगर हम कंपेयर करें तो आप देख सकते हैं पास्ट 2017 के अंदर जब डीएक्सवाई काफ़ी ज़्यादा ऊपर चला गया था, यानी कि डॉलर की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा पीक पे चल रही थी, उसके बाद हमें यूएस डॉलर क्रैश होता हुआ दिखा और bitcoin का प्राइस हैवी पंप हुआ पूरा 2017 के टाइम के अंदर। और यहाँ पे हम वापस देख सकते हैं यहाँ पे पीक के ऊपर चल रहा था यूएस डॉलर का प्राइस और यहाँ से जब प्राइस क्रैश किया तो bitcoin का प्राइस के अंदर हमें हैवी जंप देखने को मिला। अब वापस हमें ऐसी सिचुएशन देखने को मिल रही है, होपफुली यहाँ से हमें प्राइस क्रैश होता हुआ दिखे, यूएस डॉलर का प्राइस नीचे आए और जिसकी वजह से bitcoin हमें यहाँ से एक और जंप लेता हुआ दिख सकता है। बट यहाँ पे bitcoin ने काफी अच्छे से स्टेबल किया हुआ है इस टाइम के ऊपर अगर हम बात करें, क्योंकि आप देख सकते हैं यूएस डॉलर काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है रिसेंट टाइम के अंदर, बट फिर भी जो bitcoin है वो काफ़ी ऑलमोस्ट स्टेबिलिटी के ऊपर चल रहा है यहाँ पे ऊपर। और यहाँ पे अगर क्रैश देखने को मिलता है यूएस डॉलर के अंदर तब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि bitcoin का प्राइस यहाँ से और ऊपर हमें देखने को मिलेगा। बट अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि किस वजह से यूएस डॉलर स्ट्रेंथन के अंदर आता है कि लोग अभी प्रेफर करते हैं अपने पास कैश रखना या अपने बैंक्स के अंदर अमाउंट रखना रैदर देन स्टॉक्स या crypto currency या किसी भी हाईली रिस्क एसेट क्लास के अंदर इन्वेस्ट करने से ज़्यादा। यहाँ पे अगर हम बात करें bitcoin के चार्ट की तो यहाँ पे लोगैरिथमिक कर्व हमने ओपन की हुई है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट बॉटम लेवल पे आ चुका है, यानी कि जीरो फिब लेवल के ऊपर यहाँ पे bitcoin का प्राइस पहुंच चुका है। तो यहाँ पे हमें मोस्ट प्रोबेबली पंप देखने को मिल सकता है, बट पंप कब आएगा, ऑलमोस्ट थर्टी फोर थाउजेंड डॉलर का लेवल हमें यहाँ पे शो हो रहा है, आप देख सकते हैं इस लेवल पे। यहाँ से डेफिनेटली हमें एक पंप देखने को मिलेगा। क्या मार्केट यहाँ से और ज़्यादा गिर सकती है? तो डेफिनेटली मार्केट यहाँ से और ज़्यादा गिर सकती है। बहुत ज़्यादा पैनिक की सिचुएशन बनी हुई है। हमने लास्ट के काफ़ी टाइम से आपको वीडियोस के अंदर भी बता रहे हैं कि जब तक bitcoin का price forty forty two thousand dollar के ऊपर क्रॉस करके स्टेबल नहीं हो जाता है तब तक आपको bitcoin या अल्टकॉइंस के अंदर एंट्री नहीं लेनी है अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। साथ ही साथ हमने कल भी रिसेंटली Telegram के ऊपर आपको मेंशन किया था जब bitcoin का प्राइस एकदम से पंप हुआ था कि bitcoin के प्राइस के अंदर वॉल्यूम नहीं है और वॉल्यूम अगर नहीं आता है तो हमें वापस नीचे की तरफ क्रैश देखने को मिलेगा, जो कि हमें कल देखने को मिला ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड डॉलर का क्रैश। तो अभी आपको पूरा टोटल सिचुएशन को समझ के चलना है, ऐसा नहीं कि आप सिर्फ एक साइड चलें कि बुल होके चलें या फिर बियर होके चलें।
मार्केट यहाँ से डेफिनेटली गिर सकती है क्योंकि ओवरऑल पैनिक की सिचुएशन बनी हुई है। जब धीरे धीरे वॉर खत्म होगी या फिर इंटरेस्ट रेट वाला ये सिस्टम जो है वो थोड़ा ठंडा हो जाएगा, तब हमें इवेंचुअली मार्केट के अंदर वापस पंप होता हुआ दिख सकता है। But still I will recommend कि जब तक bitcoin का प्राइस 42,000 डॉलर के लेवल को, या आप देख सकते हैं यहाँ पे लेवल 42,000 डॉलर के लेवल को ब्रेक करके उसके ऊपर स्टेबल नहीं होता है, तब तक आपको मार्केट के अंदर एंट्री नहीं लेनी है, क्योंकि आपको नहीं पता ये बियर मार्केट कब तक चलेगी। हो सकता है दो महीना और एक्सटेंड हो जाए, तीन महीना और एक्सटेंड हो जाए, तो आपको थोड़ा सा केयरफुली प्ले करना है। बट स्टिल ये भी चीज़ है कि मार्केट इतनी ज़्यादा गिर चुकी है। यहाँ पे मैंने आपको डी एक्स वाई का भी बताया कि यहाँ से अगर हमें नीचे की तरफ क्रैश देखने को मिलता है तो bitcoin का प्राइस बढ़ भी सकता है। आपको कोई भी शॉर्ट टर्म ट्रेड नहीं लेना है कि जो आपको पाँच दिन दस दिन के लिए आपको चाहिए हो, क्योंकि हमें शॉर्ट टर्म के अंदर पंप देखने को मिल सकता है। बट ओवरऑल मार्केट के अंदर यहाँ पे पैनिक की सिचुएशन है अभी के टाइम में। और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हो जहां पे आप एक साल दो साल ऐसे एक्सपेक्ट करके चल रहे हो, फिर आप डिप के अंदर धीरे धीरे एक्युमुलेशन स्टार्ट कर सकते हैं। और वो भी एक पॉइंट के ऊपर आपको बाय नहीं करना है कि थर्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर के आप ऊपर पूरा बाय कर लो, आपको धीरे धीरे पार्ट्स के अंदर यहाँ पे बाय करना है। ओवरऑल मार्केट की सिचुएशन अभी के टाइम में ऐसी बनी हुई है, जैसे हमें थोड़ा सुधार देखने को मिलता है यूरोपियन मार्केट के अंदर, यूएस मार्केट के अंदर, चाइनीज मार्केट के अंदर, वहाँ पे हमें थोड़ा यहाँ पे रिकवरी देखने को मिल सकती है। साथ साथ यहाँ पे अगर हम बात करें, आप देख सकते हैं कोइन बेस वगैरह का, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ नेगेटिव चीज़ें चल रही है मार्केट के अंदर, पॉजिटिव चीज़ भी काफ़ी है। जैसे कि गोल्डमैन जो कितने बड़ा फंड है, उन्होंने रिसेंटली bitcoin से लोन देने स्टार्ट किए हैं कि bitcoin बैक्ड लोन देने स्टार्ट किए हैं। साथ साथ काफ़ी कंट्रीज है जैसे कि पैनामा, अफ्रीका की एक कंट्री ने रिसेंटली bitcoin को लीगल किया है। तो काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें भी चल रही है, बट नेगेटिविटी मार्केट के अंदर अभी के टाइम में इतनी ज़्यादा है कि इन पॉजिटिव चीज़ों का इतना ज़्यादा फर्क हमें देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पे साथ साथ एक और पॉजिटिव चीज़ की बात करें तो फंडिंग रेट नेगेटिव हो गई है, और जब भी फंडिंग रेट नेगेटिव होती है उसके ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो बनाई है जिसको आप चेकआउट कर सकते हैं। तो फंडिंग रेट जब भी नेगेटिव होती है इट मींस मार्केट के अंदर पंप आने के चांसेस है, क्योंकि जो लॉन्ग कर रहे हैं पोजीशन को उनको फंडिंग रेट मिलती है और जो शॉर्ट कर रहे हैं उनको फंडिंग रेट देनी पड़ती है। तो यहाँ पे पूरे चांसेस रहते हैं कि मार्केट में हमें थोड़ी रिकवरी देखने को मिलेगी। तो फंडिंग रेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे थोड़ी सी पॉजिटिव मार्केट हो सकती है। Thirty eight thousand dollar, thirty nine thousand dollar bitcoin का प्राइस जा सकता है, बट इवेंचुअली एक और हमें क्रैश देखने को मिल सकता है जैसे ही नई कुछ मेजर चीज़ अनाउंस यहाँ पे होती है। और अगर हम लिक्विडेशन की बात करें तो काफ़ी मेजर लेवल पे हुई है। लास्ट के 24 आवर्स के अंदर 200 मिलियन डॉलर की लिक्विडेशन bitcoin के अंदर हुई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं apecoin और gmt कॉइन के अंदर हैवी लिक्विडेशन हुई है। लास्ट टाइम हमने जब वीडियो बनाई थी हमने आपको बताया था gmt का प्राइस जब 4.05 डॉलर चल रहा था, मैंने आपको बताया था कि ये बहुत हाई प्राइस है, यहाँ से डेफिनेटली प्राइस गिरना चाहिए। सेम ही हुआ, अभी जो है gmt का प्राइस 2.4 डॉलर तक आ गया, यानी कि ऑलमोस्ट 40% का क्रैश हमें देखने को मिला है। सेम चीज मैंने apecoin के अंदर आपको बताई थी, 24 डॉलर पे प्राइस चल रहा था, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे बाय करने का बिल्कुल भी तुक नहीं बनता है, यहाँ पे आपको बाय नहीं करना चाहिए, और वहां से प्राइस क्रैश होके 12 डॉलर तक आ चुका है, यानी कि ऑलमोस्ट 50% का प्राइस क्रैश लास्ट के 5 से 7 दिन के अंदर apecoin का हो चुका है। तो होपफुली आप हमारी वीडियोस देख रहे होंगे और आपको काफी कुछ सुनने को मिलेगा, मिला होगा, काफी कुछ सीखने को मिला होगा।
अगर आप और इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो मेक श्योर हमारा Telegram एंड Twitter जरूर ज्वाइन करके रखें। Telegram के ऊपर आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिलती है, कुछ भी चेंजेस आते हैं मार्केट के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा वीडियो के अंदर, बट आपको ये थोड़ी सी चीज़ें कंसीडर करनी है। एंड I hope जल्दी ही मार्केट के अंदर हमें थोड़ी रिकवरी देखने को मिले, यूएस डॉलर का प्राइस नीचे जाए और यहाँ से जो है DXY नीचे गिरेगा तो यहाँ पे हमें bitcoin के अंदर रिकवरी देखने को मिल सकती है। I hope आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। बाकी आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू बताइए नीचे कमेंट्स के अंदर कि आपको क्या लगता है। इस वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और अच्छी वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।